ओडिशा में हुए भयानक ट्रेन हादसे ने हर किसी को विचलित करके रख दिया है। बालासोर में बहानगा बाजार स्टेशन के पास तीन ट्रेनों की इस भीषण टक्कर में दो सौ अस्सी लोगों की दर्दनाक मौत हो गई है और नौ सौ से ज्यादा लोग घायल हो गए हैं। इस हादसे को लेकर अब राजनीतिक बयानबाजी भी शुरू हो गई है। विपक्षी दलों ने अब रेलवे के कवच सुरक्षा वाले दावों पर सवाल उठाने शुरू कर दिए हैं। यूथ कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष बी श्रीनिवास ने हादसे को लेकर केंद्र सरकार पर हमला बोला। कांग्रेस नेता ने रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव का एक पुराना वीडियो शेयर करते हुए लिखा कि जब एक ट्रेन डी रेल होकर दूसरे रेलवे ट्रैक पर आ गई तब कवच कहां था। तीन सौ के आसपास मौतें, करीब हजार लोग घायल। इन दर्दनाक मौतों के लिए कौन जिम्मेदार होगा? दरअसल रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव इस वीडियो में कवच सुरक्षा तकनीक के बारे में बताते नजर आ रहे हैं। बता दें कि कवच सुरक्षा प्रणाली ट्रेनों को खतरे के यानी लाल सिग्नल को पार करने और टक्कर रोकने के लिए है। अगर किसी कारणवश लोको पायलट ट्रेन को कंट्रोल करने में विफल रहता है तो ट्रेन ब्रेकिंग सिस्टम को कवच ऑटोमेटिक रूप से एक्टिव कर देता है। इसके अलावा कवच दो इंजनों के बीच टक्कर को रोकने में भी सक्षम है। मतलब एक ही पटरी पर दोनों ट्रेनें आमने सामने आ जाएं तो एक्सीडेंट नहीं होगा। हालांकि बालासोर में हुए हादसे को देखकर प्रतीत होता है कि अब तक इस रूट की ट्रेनों में कवच प्रणाली का इस्तेमाल नहीं किया गया।